नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Sri Lanka vs Bangladesh के बीच होने वाले एशिया कप के Super 4 के मैच 2 के बारे में, जो कि खेला जाएगा R.Premadasa Stadium Colombo के ग्राउंड के ऊपर 9 सितंबर को दोपहर को 3 बजे ये मैच स्टार्ट होगा। सबसे पहली बात, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इस मैच के अंदर हम Sri Lanka और Bangladesh के हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखेंगे, जिसकी मदद से आप अच्छी खासी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो। वही देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज प्लीज यार लाइक वाला बटन दबा दो, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आपको ऐसी ही वीडियोस मिलती रहेगी। और आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में कुछ ऐसा टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी ना वो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। और हाँ यार, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो लाइक वाला बटन दबा दो, लाइक करना बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं और सबसे पहले हम देख लेते हैं R.Premadasa Stadium Colombo के ग्राउंड की Pitch Report क्या रह सकती है। देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर वनडे के अंदर एवरेज स्कोर 243 रन है, यानी काफी हद तक आपको यहाँ की पिच एक बैलेंस विकेट देखने को मिल सकती है, जो कि बैट्समैन प्लस बॉलर दोनों को फेवर कर सकती है। हालांकि देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के बारे में ऐसा बोला जाता है कि यहाँ की पिच थोड़ी स्लो है और स्पिनर को ज्यादा मदद मिलती है। और एक सबसे इंटरेस्टिंग चीज बताई जाती है इस पिच के बारे में कि यहाँ में शुरुआत में जो बल्लेबाज होते हैं ना, जो टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज होते हैं, वो थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, उसके बाद पिच थोड़ा स्लो हो जाती है और वहां पे स्पिनर अच्छा खासा डोमिनेट कर सकते हैं। अब देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के रिकॉर्ड की अगर हम बात करें ना तो इस ग्राउंड के ऊपर अब तक एक सौ उनतीस वनडे मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम ने 74 और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 54 मैच जीते हैं। अगर आप इन रिकॉर्ड को देखोगे तो थोड़े से ज्यादा मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं, यानी जो टीम टॉस जीतती है उसको बैटिंग पहले करना चाहिए। लेकिन एक यहाँ पे कैच ये है कि इस मैच के अंदर बारिश आ सकती है और अगर बारिश आती है और डीएलएस मेथड अप्लाई होता है तो उस केस के अंदर जो टीम टॉस जीतती है वो बॉलिंग चूज करना प्रेफर करती है। तो ये तो देखने वाली बात रहेगी। बाकी रिकॉर्ड के बेसिस पे पहले बैटिंग करने वाली टीम का थोड़ा सा दबदबा देखने को मिल रहा है। वहीं देखो दोस्तों, अगर हम बात करें इस ग्राउंड के ऊपर एक सौ उनतीस मैचों में तो 243 रन एवरेज स्कोर है। और अगर स्कोर पैटर्न की बात करें तो 200 से नीचे स्कोर 21 बार बना है, 200 से 249 के बीच में स्कोर 51 बार बना है, 250 से 299 के बीच में स्कोर 36 बार बना है और 300 प्लस स्कोर 21 बार बना है। वहीं देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर खेले गए लास्ट के 3 मैचेस की अगर हम बात करें ना तो लास्ट वाला मैच इसी साल 2023 के अंदर खेला गया था पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच। वो मैच पाकिस्तान की टीम 59 रनों से जीत गई थी। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो 9 विकेट फास्ट बॉलर और 8 विकेट स्पिनर को मिले थे।
और उससे पहले 2022 में मैच खेला गया था Sri Lanka और ऑस्ट्रेलिया के बीच, वो मैच ऑस्ट्रेलिया की टीम चार विकेट से जीत गई थी और दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो पांच विकेट फास्ट बॉलर और नौ विकेट स्पिनर को मिले थे। और उससे पहले 2022 के अंदर Sri Lanka और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक और मैच खेला गया था, वो मैच Sri Lanka चार रन से जीती थी और दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो छह विकेट फास्ट बॉलर और ग्यारह विकेट स्पिनर को मिले थे। अगर आप लास्ट के तीन मैच देखोगे तो चौवन विकेट गिरे हैं, जिनमें से बीस विकेट फास्ट बॉलर और अट्ठाईस विकेट स्पिनर को मिले हैं, यानी स्पिनर का थोड़ा सा ज्यादा दबदबा देखने को मिलता है as compare to fast bowler. और एवरेज स्कोर दो सौ तैंतालीस रन है, तो बैट्समैन भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर लेते हैं, तो काफी हद तक आपको एक बैलेंस विकेट देखने को मिल सकती है। बाकी देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर अगर हम कहें ना तो यहाँ पे थोड़ी बहुत बारिश आ सकती है मैच के दौरान, तो ये भी एक क्रूशियल फैक्टर रहने वाला है। बाकी टॉस होने के बाद जो भी फाइनल Pitch Report आएगी वो मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। अब देखो दोस्तों, यहाँ पे इस ग्राउंड के ऊपर हम प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम Sri Lanka के प्लेयरों की बात करें तो पाथुम निशांका ने तीन मैचों के अंदर एक सौ बावन रन बनाए हैं पचास पॉइंट सड़सठ की एवरेज से इस ग्राउंड के ऊपर। डीमुथ करुणारत्ने ने तीन मैचों में सतानवे रन बनाए हैं बत्तीस पॉइंट बाईस की एवरेज से। कुशल मेंडिस ने ग्यारह मैच खेले इस ग्राउंड के ऊपर, चार सौ छियानवे रन बनाए हैं पचपन पॉइंट ग्यारह की एवरेज से। सदीरा समरविक्रमा ने एक मैच के अंदर चौवन रन बनाए इस ग्राउंड के ऊपर। चरित असलांका ने नौ मैचों में चार सौ उनसठ रन बनाए हैं सत्तावन पॉइंट अड़तीस की एवरेज से इस ग्राउंड के ऊपर। धनंजय डी सिल्वा ने चौदह मैच खेले इस ग्राउंड के ऊपर, जिसमें दो सौ छियानवे रन बनाए और दस विकेट लिए हैं। Dasun Shanaka ने बारह मैच खेले इस ग्राउंड के ऊपर, जिसमें एक सौ अठहत्तर रन बनाए और सात विकेट लिए हैं। महेश तीक्ष्णा ने चार मैचों में सात विकेट लिए इस ग्राउंड के ऊपर। दुनित वेलालागे ने चार मैचों में सात विकेट लिए हैं। कासून रजीता ने तीन मैचों में चार विकेट लिए हैं और मतीसा पतिराना ने अभी तक कोई भी वनडे मैच नहीं खेला इस ग्राउंड के ऊपर। अगर देखो दोस्तों आप Sri Lanka के प्लेयरों की बात करो ना तो पाथुम निशांका की पचास पॉइंट सड़सठ की एवरेज है, अच्छी फॉर्म कैरी करते हैं इस ग्राउंड के ऊपर। कुशल मेंडिस की पचपन पॉइंट ग्यारह की एवरेज है। उसके बाद चरित असलांका की सत्तावन पॉइंट अड़तीस की एवरेज है। उसके बाद धनंजय डी सिल्वा भी ठीक ठाक रिकॉर्ड कैरी करते हैं। उसके बाद तीक्ष्णा और दुनित वेलालागे ये दोनों प्लेयर भी ठीक ठाक रिकॉर्ड कैरी करते हैं। यानी अगर हम Sri Lanka की तरफ से बात करें तो पाथुम निशांका, कुशल मेंडिस, उसके बाद चरित असलांका, धनंजय डी सिल्वा, महेश तीक्ष्णा और दुनित वेलालागे इस ग्राउंड के ऊपर अच्छा रिकॉर्ड कैरी करते हैं। हालांकि ग्रैंड लीग के अंदर एक डिफरेंशियल प्लेयर है डीमुथ करुणारत्ने, एवरेज बत्तीस की यानी रन भी बना सकता है और ओपनिंग करने आता है, तो जीएल में डिफरेंशियल रह सकता है। और दूसरा प्लेयर है सदीरा समरविक्रमा, ये प्लेयर भी ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल निकल के आ सकता है। बाकी देखो दोस्तों, ये आपको Sri Lanka के प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है इस ग्राउंड के ऊपर। अगर हम अगर हम Bangladesh की तरफ से बात करें तो Bangladesh के ज्यादा प्लेयरों ने मैच नहीं खेले इस ग्राउंड के ऊपर। एक तो मोहम्मद नईम शेख जो ओपनर, उन्होंने एक मैच खेला जिसके अंदर अड़तीस रन बनाए हैं।
मेहंदी हसन है, ये नोट वाला मिराज है, मिराज वाला नहीं है, सिंपल मेहंदी हसन है ना, जो पहला मैच खेला था, उसने एक मैच के अंदर दो विकेट लिए इस ग्राउंड के ऊपर और मुस्तफिजुर रहमान ने दो मैचों के अंदर चार विकेट लिए इस ग्राउंड के ऊपर। ये आपको Bangladesh के प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है इस ग्राउंड के ऊपर। बाकी पिच के बारे में फिर से कहूंगा, बैलेंस विकेट है। टॉस होने के बाद जो भी फाइनल Pitch Report आई है वो मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। हाँ, थोड़े से स्पिनर का डोमिनेशन देखने को मिल सकता है, पर वो डिपेंड करेगा बारिश हो रही है, मॉइस्चर है या नहीं, वो सारी चीजें टॉस के वक्त हमें पता चलेगी। वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अभी तक अगर आपने My11Circle ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। और देखो दोस्तों, My11Circle ऐप पे आप Sri Lanka और Bangladesh के मैच में मात्र एक रुपए में मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन कर सकते हो और जीत सकते हो ब्रांड न्यू एसयूवी थार। तो क्या करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, My11Circle ऐप डाउनलोड करो और वहां पे रजिस्टर करो, एक रुपए में मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन करो। अब आपके मन में सवाल आ सकता है कि आप My11Circle ऐप पे ही क्यों खेलें, क्योंकि आपको My11Circle ऐप पे कम कंपटीशन देखने को मिलता है as compare to other fantasy platform, तो आपके जीतने के चांस बढ़ सकते हैं। वही देखो दोस्तों, अगर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से My11Circle ऐप डाउनलोड करते हो तो आपको पंद्रह सौ का बोनस मिलेगा और अगर आप फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हो तो आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। या फिर अगर आप डिपॉजिट करते टाइम हमारा coupon code MECNEW यूज करते हो तो भी आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। तो कमाल की ऐप है, बहुत कम कंपटीशन है, तो ज्यादा मत सोचो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, My11Circle ऐप डाउनलोड करो और खेलना स्टार्ट करो। अब दोस्तों अगर हम Sri Lanka और Bangladesh के हेड टू हेड मैचेस के रिकॉर्ड की बात करें तो दोनों टीमों ने बावन हेड टू हेड मैच खेले, जिसमें से इकतालीस मैच Sri Lanka ने जीते और नौ मैच Bangladesh ने जीते, यानी Sri Lanka का पलड़ा थोड़ा भारी है हेड टू हेड के अंदर। अब दोस्तों हम लास्ट हेड टू हेड मैच की बात करें तो देखो दोस्तों, अभी जो रिसेंट में एशिया कप का ही मैच खेला गया था इन्हीं दोनों टीमों के बीच, वो मैच Sri Lanka की टीम पांच विकेट से जीत गई थी और उस मैच में आपको फैंटेसी की फर्स्ट रैंक की कुछ ऐसी टीम देखने को मिली थी। हालांकि ये वाला मैच पहले के स्टेडियम पे खेला गया था, लेकिन Colombo और पहले के के बीच में ज्यादा फर्क नहीं। अगर हम बात करें इस मैच के टॉप ग्यारह प्लेयर, तो इस मैच के अंदर मथीसा पथिराना ने चार विकेट लिए, महेश तीक्षणा ने दो विकेट लिए, दुनित वेलालागे ने एक विकेट लिया, धनंजय डी सिल्वा को एक विकेट मिला, Dasun Shanaka ने एक विकेट लिया, चौदह रन बनाए, सदीरा समरविक्रमा ने चौवन रन बनाए और चरित असलांका ने बासठ रन बनाए। और आपको Sri Lanka की तरफ से फर्स्ट रैंक वाली टीम में चरित असलांका, सदीरा समरविक्रमा, Dasun Shanaka, दुनित वेलालागे, धनंजय डी सिल्वा, मथीसा पथिराना और महेश तीक्षणा देखने को मिले थे। वहीं उस मैच के अंदर हम Bangladesh की तरफ से बात करें तो नजमुल हुसैन शांतो ने उन्यासी रन बनाए, मुशफिकुर रहीम ने तेरह रन बनाए, शाकिब अल हसन ने दो विकेट लिए, पांच रन बनाए और तास्किन अहमद ने एक विकेट लिया। और आपको फर्स्ट रैंक की टीम में मुशफिकुर रहीम, नजमुल हुसैन शांतो, शाकिब अल हसन और तास्किन अहमद देखने को मिले थे। हालांकि शांतो ये वाला मैच नहीं खेलेंगे क्योंकि इंजरी की वजह से बाहर हो गए हैं। वहीं इस मैच के अंदर कप्तान बने थे मथीसा पथिराना और वाइस कप्तान बने थे नजमुल हुसैन शांतो। अब इनकी टीम ने नजमुल हुसैन शांतो की जगह लिटन दास को शामिल कर लिया है। हालांकि इस मैच के अंदर मेहंदी हसन और शोरीफुल इस्लाम ने भी एक एक विकेट निकाल लिया था, लेकिन ये प्लेयर फैंटेसी की फर्स्ट रैंक की टीम में शामिल नहीं हो पाए थे क्योंकि इनके पॉइंट थोड़े कम थे।
लेकिन मेहंदी हसन जो है ना, जो नॉन मिराज वाला प्लेयर है, इसका रिकॉर्ड इस ग्राउंड पे भी अच्छा है और इसका रिकॉर्ड यहाँ पे श्रीलंका के खिलाफ भी अच्छा, तो ये प्लेयर जीएल में डिफरेंशियल निकल के आ सकता है। बाकी ये एक हेड टू हेड मैच खेला गया है अभी रिसेंट के अंदर, उसकी ये फर्स्ट रैंक की टीम आप देख सकते हो। हालांकि यहाँ पे आपको कुशल मेंडिस, पाथुम निशांका और डीमुथ करुणारत्ने नहीं देखने को मिले थे क्योंकि तीनों फ्लॉप हो गए थे, लेकिन इस ग्राउंड के ऊपर उन तीनों प्लेयरों का रिकॉर्ड भी आपको अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं श्रीलंका की आपको क्या Playing XI देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, श्रीलंका की तरफ से पाथुम निशांका और डीमुथ करुणारत्ने ओपनर है और तीन नंबर पे कुशल मेंडिस, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के, जिसमें कुशल मेंडिस विकेट कीपिंग भी करेंगे। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो सदीरा समरविक्रमा, चरित असलांका, धनंजय डिसिल्वा, दुनित वेलालागे और दासुन सनाका तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो कसून रजीता, मथीसा पथिराना, महेश तीक्षणा, दासुन सनाका, दुनित वेलालागे, पांच बॉलर ये और छठा बॉलिंग ऑप्शन धनंजय डिसिल्वा, यानी ये छह बॉलिंग ऑप्शन हमें देखने को मिल रहे हैं श्रीलंका की तरफ से। अगर हम लास्ट मैच में इनका बॉलिंग सिनेरियो देखें तो लास्ट मैच में कसून रजीता ने दस ओवर की बॉलिंग की, चार विकेट लिए। तीक्षणा ने दस ओवर की बॉलिंग की, एक विकेट लिया। दुनित वेलालागे ने चार ओवर की बॉलिंग की, दो विकेट लिए। मथीसा पथिराना ने दस ओवर की बॉलिंग की, एक विकेट लिया। दासुन सनाका ने दो ओवर की बॉलिंग की, कोई विकेट नहीं मिला। और धनंजय डी सिल्वा ने एक पॉइंट चार ओवर की बॉलिंग की और दो विकेट लिए। अब लास्ट वाला मैच था गद्दाफी स्टेडियम लाहौर के ग्राउंड के ऊपर इनका अफगानिस्तान के खिलाफ, और वहां की पिच होती है बैटिंग फ्रेंडली, और ये वाला मैच है R.Premadasa Stadium Colombo के ऊपर। यहाँ की पिच बैलेंस विकेट है जिसके ऊपर स्पिनर का भी अच्छा दबदबा देखने को मिल सकता है। तो ऐसे में इस मैच के अंदर धनंजय डी सिल्वा अच्छी खासी बॉलिंग करनी चाहिए, दुनित वेलालागे को भी अच्छी खासी बॉलिंग करनी चाहिए और महेश तीक्षणा को भी अच्छी खासी बॉलिंग करनी चाहिए और पथिराना भी अच्छी खासी बॉलिंग करनी चाहिए। यहाँ पे इनकी बॉलिंग सिनेरियो में ये चेंज हो सकता है। अब दोस्तों हम श्रीलंका के प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। सबसे पहला नाम पाथुम निशांका, जो कि ओपनिंग करने आते हैं श्रीलंका की तरफ से। अब तक एशिया कप के अंदर दो मैच खेले, पहले मैच में पांच, दूसरे मैच में इकतालीस रन। उसके बाद डीमुथ करुणारत्ने पहले मैच में चौदह, दूसरे मैच में बत्तीस रन। उसके बाद कुशल मेंडिस राइटी बैट्समैन जो कि इनके विकेट कीपर भी है, पहले मैच में एक रन, दूसरे मैच में बानवे रन बना के कैप्टनसी भी हासिल की थी फैंटेसी के अंदर। उसके बाद सदीरा समरविक्रमा राइटी बैट्समैन है, पहले मैच में चौवन रन, दूसरे मैच में तीन रन। चरित असलांका लेफ्टी बैट्समैन है, पहले मैच में बासठ रन बनाए थे Bangladesh के खिलाफ और दूसरे मैच में अफगानिस्तान के खिलाफ छत्तीस रन बनाए थे। उसके बाद Dhananjaya de Silva righty batsman off break bowler है, पहले मैच में दो रन एक विकेट था, दूसरे मैच में चौदह रन दो विकेट थे। दोनों मैच में विकेट निकाले इस प्लेयर ने। और यहाँ पे लास्ट मैच में हालांकि इस प्लेयर ने एक पॉइंट कुछ और की बॉलिंग की थी, लेकिन इस मैच में अच्छी खासी बॉलिंग करने वाला है। उसके बाद Dunith Wellalage lefty batsman orthodox spinner, पहले मैच में एक विकेट लिया था Bangladesh के खिलाफ और दूसरे मैच में अफगानिस्तान के खिलाफ तैंतीस रन बनाए थे और दो विकेट लिए थे। उसके बाद Dasun Shanaka right hand batsman right arm medium pacer है, पहले मैच में Bangladesh के खिलाफ चौदह रन एक विकेट था और दूसरे मैच में अफगानिस्तान के खिलाफ पांच रन जीरो विकेट थे। उसके बाद Maheesh Theekshana off break bowler है, पहले मैच में दो विकेट थे और दूसरे मैच में अट्ठाईस रन और एक विकेट था। कसून रजीता की बात करें, right arm fast medium pacer है, पहले मैच में जीरो विकेट, दूसरे मैच में चार विकेट। और मथीसा पथिराना की बात करें तो right arm fast medium pacer है, पहले मैच में चार विकेट और दूसरे मैच में एक विकेट। ये आपको Sri Lanka के सारे प्लेयरों का रिसेंट फॉर्म देखने को मिल रहा है, जिसमें से अगर हम बात करें तो कुशल मेंडिस ने एक मैच में बानवे बनाए हैं, पाथुम निशांका ने एक मैच में इकतालीस बनाए हैं, सदीरा समरविक्रमा ने एक मैच में चौवन, असलांका ने दोनों मैचों में डिसेंट परफॉर्मेंस दिया है। उसके बाद धनंजय डी सिल्वा का दोनों मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस है, दुनित वेलालागे का दोनों मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस है, तीक्षणा का दोनों मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस है और पथिराना का भी दोनों मैचों में ठीक ठाक परफॉर्मेंस देखने को हमें मिल रहा है। अब देखो दोस्तों कुछ और प्लेयर है, एक है कुशल जनित फरेरा, अगर खेलता है तो तीन नंबर का बैट्समैन है, चौवन वनडे मैचों में अठारह सौ एक रन बनाए, छत्तीस पॉइंट जीरो दो की एवरेज से। उसके बाद दुसान हेमंता अगर खेलता है तो लेग ब्रेक स्पिनर और काफी इंपॉर्टेंट रह सकता है, अगर ये प्लेयर खेलता है फिर मैं इसको डायरेक्ट अपनी टीम में लूंगा ही लूंगा। सात वनडे मैचों में छिहत्तर रन और दस विकेट है। बाकी देखो दोस्तों चांसेस कम लग रहे हैं, यही Playing XI आपको देखने को मिलेगी Sri Lanka की तरफ से और ये इन प्लेयरों का रिकॉर्ड आपको देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों हम देख लेते हैं Bangladesh की आपको क्या Playing XI देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों Bangladesh की तरफ से मोहम्मद नईम शेख और मेहंदी हसन मिराज ओपनर, तीन नंबर पे लिटन दास, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो तोहिद हृदोय, शाकिब अल हसन, मुशफिकुर रहीम, शमीम हुसैन और अफीफ हुसैन तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो हसन महमूद, शोरीफुल इस्लाम, तास्किन अहमद, तीन बॉलर ये, चौथा बॉलर शाकिबुल हसन, पांचवें बॉलर की बात करें तो मेहंदी हसन मिराज देखने को मिल सकता है। उसके बाद कभी कभार शमीम हुसैन और अफीफ हुसैन भी बॉलिंग करने आ जाते हैं इनकी तरफ से। अगर हम लास्ट मैच में इनका बॉलिंग सिनेरियो देखें तो तास्किन अहमद ने आठ ओवर की बॉलिंग की, एक विकेट लिया, शोरीफुल इस्लाम ने आठ ओवर की बॉलिंग की, एक विकेट लिया, हसन महमूद ने सात ओवर की बॉलिंग की, कोई विकेट नहीं मिला, मेहंदी हसन मिराज ने दस ओवर की बॉलिंग की, एक विकेट लिया, शाकिब अल हसन ने पांच पॉइंट तीन ओवर की बॉलिंग की, कोई विकेट नहीं लिया और शमीम हुसैन ने एक ओवर की बॉलिंग की, कोई विकेट नहीं मिला। अब देखो दोस्तों पांच तो इनके मेन बॉलर है ही है, छठा बॉलिंग ऑप्शन शमीम हुसैन को इनकी टीम ने लास्ट मैच में यूज किया था, जो कि बैटिंग भी कर सकता है। और एक चीज और बता देता हूं, अगर यहाँ की पिच स्पिन फ्रेंडली होती है तो ऐसे में शमीम हुसैन एक की जगह दो तीन ओवर की बॉलिंग भी कर सकता है और ऐसे में हो सकता है हसन महमूद के कुछ और कट कर दिए जाए या फिर इनकी टीम एक चेंज भी कर सकती है, हसन महमूद को बाहर बिठा के इनकी जगह मेहंदी हसन को मौका दे सकती है, जिन्होंने इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच के अंदर दो विकेट निकाले हुए हैं। मैंने आपको ऑलरेडी पीछे रिकॉर्ड बताया है। ये मेहंदी हसन नॉन मिराज वाला है, एक तो है मेहंदी हसन मिराज जो ओपनर रन का, दूसरा मेहंदी हसन नॉन मिराज, मतलब मिराज इसके पीछे नहीं, सिर्फ मेहंदी हसन है। तो ये आपको Bangladesh की प्लेइंग और इन प्लेयरों का बॉलिंग सिनेरियो देखने को मिल रहा है। अब देखो दोस्तों इन प्लेयरों का हम रिसेंट फॉर्म देख लेते हैं। मोहम्मद नईम शेख लेफ्टी बैट्समैन अभी तक तीन मैच खेले एशिया कप के अंदर, जिसमें सोलह, अट्ठाईस, बीस एवरेज परफॉर्मेंस है। Mehidy Hasan Miraz righty batsman off break है। अगर हम एशिया कप के रिकॉर्ड की बात करें तो पहला मैच Sri Lanka के खिलाफ था, पांच रन जीरो विकेट, उससे बाद एक सौ बारह रन एक विकेट और लास्ट वाले मैच में एक विकेट लिया था। उसके बाद लिटन दास राइटी बैट्समैन है, लास्ट वाला मैच के अंदर सोलह रन बनाए थे, उससे पहले एशिया कप के मैच नहीं खेले थे, इंजरी से वापस आए हैं, लेकिन इस मैच में थोड़ा क्रूशियल भी रह सकते हैं।
उसके बाद तोहिद हृदोय की बात करें, तीन मैच खेले बीस जीरो दो रन बनाए तीनों मैचों के अंदर। बाकी प्लेयर तोहिद हृदोय भी काफी अच्छे हैं। उसके बाद Shakib Al Hasan lefty batsman orthodox spinner है। पहला मैच जो Sri Lanka के खिलाफ खेला था उसमें पांच रन बनाए थे, दो विकेट लिए थे। उसके बाद अगर हम बात करें तो बत्तीस रन जीरो विकेट, उसके बाद तिरपन रन जीरो विकेट। उसके बाद Mushfiqur Rahim righty batsman wicket keeper है। अब तक सबसे बड़ी बात क्या है कि तीनों मैचों के अंदर फैंटेसी की फर्स्ट रैंक वाली टीम में जगह बनाई इस प्लेयर ने। पहले मैच में तेरह रन थे लेकिन विकेट कीपिंग से अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। दूसरे मैच में पच्चीस रन थे और तीसरे मैच में चौंसठ रन थे। उसके बाद Shamim Hossain lefty batsman off break bowler है। अब तक दो मैच खेले जिनके अंदर ग्यारह और सोलह रन बनाए हैं, यानी बैटिंग से तो कंट्रीब्यूट थोड़ा बहुत कर सकता है लोअर द ऑर्डर आके, लेकिन ये प्लेयर एक दो ओवर की बॉलिंग भी करने आ सकते हैं और बाई चांस अगर इसको विकेट मिल जाता है तो फिर तीन चार ओवर की बॉलिंग कर सकता है, इसलिए ग्रैंड लीग का थोड़ा रिस्की और डिफरेंशियल प्लेयर निकल के आ सकता है। उसके बाद Afif Hossain lefty batsman off break bowler, चार और बारह रन बनाए, अब तक दो ही मैच खेले हैं। उसके बाद Taskin Ahmed right arm fast medium pacer है, अब तक तीनों एशिया कप के मैच के अंदर एक विकेट, चार विकेट, एक विकेट। उसके बाद Shoriful Islam left arm fast medium pacer, तीनों एशिया कप के मैच के अंदर एक विकेट, तीन wicket, एक wicket. Hasan Mahmud right arm fast medium pacer है, अब तक एशिया कप के अंदर दो मैच खेले हैं जिनमें से एक मैच के अंदर विकेट निकाला है। बाकी देखो दोस्तों यहाँ पे हसन महमूद की जगह मेहंदी हसन को मौका मिल सकता है, ऑफ ब्रेक बॉलर है। Sri Lanka के खिलाफ एक मैच में एक विकेट और इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में दो विकेट निकाले हुए हैं। वहीं मुस्ताफिजुर रहमान अगर खेलता है तो left arm fast medium pacer है, Sri Lanka के खिलाफ बारह मैचों में बीस विकेट है और इस ग्राउंड के ऊपर दो मैचों में चार विकेट है, तो मुस्ताफिजुर रहमान का रिकॉर्ड भी अच्छा देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हसन महमूद की जगह एक पॉसिबल चेंज कर सकती है Bangladesh की टीम। बाकी ये आपको प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है Bangladesh की तरफ से। अब दोस्तों हम टीम की बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने एक सेफ टीम बनाई है स्मॉल लीग की, जिसके अंदर विकेट कीपर में लिया मुशफिकुर रहीम और कुशल मेंडिस को, बैटिंग में निशांका को लिया, ऑलराउंडर में मेहंदी हसन मिराज, शाकिब अल हसन और धनंजय डिसिल्वा को लिया और बॉलिंग में तास्किन अहमद, मथीसा पथिराना, महेश तीक्षणा और दुनित वेलालागे को लिया है। मैंने यहाँ पे दस प्लेयर चूज किया। अब ग्यारहवां जो प्लेयर है वो थोड़ा कंफ्यूजन है, या तो मैं डीमुथ करुणारत्ने को ले लूँ यहाँ पे जो कि Sri Lanka का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, या मैं यहाँ पे शोरीफुल इस्लाम को ले लूँ जो कि यहाँ पे Bangladesh का है मेन बॉलर, ऑलमोस्ट हर मैच में विकेट निकाले हैं, या मैं यहाँ पे कसून रजीता को ले लूँ। एक पॉसिबल ये चेंज हो सकता है। कैप्टनसी मैंने अभी के लिए शाकिब अल हसन को दी है, वाइस कैप्टनसी धनंजय डिसिल्वा को दी है। अगर आप चाहो तो आप यहाँ पे मेहंदी हसन मिराज को भी ट्राई कर सकते हो। ये है safe team for small league. अब मैं आपको मेरी एक मेगा ग्रैंड लीग की टीम दिखा देता हूँ। देखो यार ये टीम है ग्रैंड लीग की टीम, रिस्क की टीम। अगर Sri Lanka पहले बैटिंग करे तो ही आपको इस टीम को अप्लाई करना है, अगर Sri Lanka पहले बॉलिंग करे तो इस टीम को लगाने का कोई फायदा नहीं है। अगर हम इस टीम की बात करें तो यहाँ पे कुशल मेंडिस और लिटन दास को मैंने विकेट कीपर में लिया है, बैटिंग में चरित असलांका और डीमुथ करुणारत्ने को लिया है। उसके बाद अगर हम ऑलराउंडर की बात करें तो मेहंदी हसन, शाकिब अल हसन और धनंजय डिसिल्वा को लिया और बॉलिंग की बात करें तो शोरीफुल इस्लाम, मथिसा पथिराना, महेश तीक्षणा और कसून रंजीता को लिया है। कप्तान बनाया कुशल मेंडिस को, वाइस कप्तान बनाया शाकिब अल हसन को। अगर आप चाहो तो आप कसून रंजीता या किसी बॉलर को ड्रॉप करके दुनित वेलालागे को मौका दे सकते हो। रिस्क की टीम है, ओनली श्रीलंका पहले बैटिंग करे तो ही ग्रैंड लीग के अंदर अप्लाई करना है। बाकी सेफ की टीम ये है, आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया है। अब मैं आपको एक और ग्रैंड लीग की रिस्क की टीम दिखा देता हूँ, जिसके अंदर मैंने विकेट कीपर में लिया है मुशफिकुर रहीम और कुशल मेंडिस को, बैटिंग में लिया है सदीरा समरविक्रमा और पाथुम निशांका को, ऑलराउंडर में लिया है मेहंदी हसन मिराज, शाकिब अल हसन और धनंजय डिसिल्वा को, और बॉलिंग में लिया तास्किन अहमद, मतीसा पतिराना, महेश तीक्षणा और दुनित वेलालागे को। अब देखो दोस्तों, यहाँ पे मैंने कप्तान बनाया पाथुम निशांका को। वाइस कैप्टनसी का एक ऑप्शन आप मुशफिकुर रहमान पे, रहीम पे रिस्क ले सकते हो, जो कि Bangladesh का विकेट कीपर है, और दूसरा रिस्क अगर आप लेना चाहो तो आप मेहंदी हसन मिराज पे रिस्क ले सकते हो। ये भी रिस्क की ग्रैंड लीग की टीम है। अगर आप चाहो तो आप दुलित वेलालागे पे रिस्क लेना चाहो तो आप यहाँ पे तौहीद हृदय को मौका दे सकते हो, पर तौहीद हृदय ने अभी तक इतना कुछ उखाड़ा नहीं, इसलिए मैंने ज़्यादा रिस्क नहीं लिया है। अगर आप चाहो तो आप ले सकते हो। ये ग्रैंड लीग की टू रिस्क की टीम है, ये ग्रैंड लीग की फर्स्ट रिस्क की टीम और ये आपकी सेफ टीम है। वहीं देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने My11Circle ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। और देखो दोस्तों, My11Circle ऐप पे अगर आप मेगा लीग में फर्स्ट रैंक लाते हो तो आप जीत सकते हो ब्रांड न्यू एसयूवी थार, वो भी कम कॉम्पिटिशन में। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, My11Circle ऐप डाउनलोड करो। तो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से श्रीलंका और Bangladesh के बीच होने वाले एशिया कप के सुपर फोर मैच की मैच प्रेडिक्शन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमेशा एक बात मेरे भाई याद रखना कि इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम है और आदत भी लग सकती है, तो सोच समझ के खेलना। धन्यवाद।